जैसा कि आप जानते ही हैं कि वर्तमान समय में हमारा देश एक बहुत ही बड़ी आपदा से होकर गुजर रहा है। ऐसी स्थिति में हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा आह्वान किए जाने पर चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ के कुलपति जी श्री नरेंद्र कुमार तनेजा जी ने भी हमारे समक्ष एक अपील की है। साथियों, वो उनका एक मैसेज जो है वो मैं आपके समक्ष यहाँ पर प्रस्तुत कर रहा हूँ। ये एक अपील है श्री नरेंद्र कुमार तनेजा जी की, जो कि कुलपति हैं चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ के। तो वो क्या कहते हैं देखिए। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ तथा संबद्ध महाविद्यालयों के सभी शिक्षक, छात्र छात्राओं तथा गैर शिक्षक कर्मियों से मैं अपील करता हूं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर कोरोना के अंधकार को चुनौती देते हुए दिनांक 5 अप्रैल 2020 को रात्रि 9 बजे सभी घरों की लाइटें बंद करके घर के दरवाजे या बालकोनी में खड़े होकर मोमबत्ती, दिया, टॉर्च, मोबाइल की फ्लैशलाइट 9 मिनट तक जलाएं, जो इस संकल्प का संकेत संकेत भी होगा कि हम अकेले नहीं हैं, कोई भी अकेला नहीं है। मुझे विश्वास है कि पूर्व की भांति संकट की इस घड़ी में अपने मैं अपने सामाजिक सरोकार एवं संवेदनशीलता का परिचय देते हुए हम सभी बढ़ चढ़कर आगे आएंगे तथा सामाजिक दूरी बनाए रखने का पालन करते हुए एक स्थान पर एकत्रित नहीं होंगे। धन्यवाद। नरेंद्र कुमार तनेजा, कुलपति जी। तो साथियों, ये थी रिक्वेस्ट जो नरेंद्र कुमार तनेजा जी ने, कुलपति जी ने की। और मैं भी आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा साथियों कि हम जो ये प्रधानमंत्री जी ने हमारे सामने एक आह्वान किया है तो इस बात को हम ज़रूर मानें, क्योंकि यहाँ पर ये ये बताएगा कि हम दूर होकर भी कितने संगठित हैं साथियों। भले ही हम दूर हैं साथियों, लेकिन ये जो सोशल डिस्टेंसिंग है ना, ये सोशल डिस्टेंसिंग होने के बावजूद भी हम एक हैं, क्योंकि हम दूर होकर भी साथियों हमारे दिल मिले हुए हैं, हमारी जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है ना वो आपस में मिली हुई है, बशर्ते बस हम आपस में मिल नहीं पा रहे हैं, फिजिकली हमारी मीटिंग नहीं हो पा रही है। तो साथियों उसकी चिंता मत करो, वो भी हम मिल लेंगे, बशर्ते इस जंग को हम पहले जीत लें, तो फिर इस जंग का जश्न भी हम मनाएंगे साथियों। तो उम्मीद है कि आप प्रधानमंत्री जी के जो आह्वान है उसको फॉलो करेंगे और कुलपति जी की जो अपील है इसको भी आप फॉलो करेंगे। धन्यवाद। Yours doctor Sachin Goswami from National Institute Hapur.